हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राज यादव और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel B L E family. तो आज हम आपके लिए लाए हैं कि आप मानव संपदा में किस तरह से अपने डॉक्यूमेंट अपडेट करें। अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉयर हैं तो इसमें आपको डॉक्यूमेंट अपडेट करना अनिवार्य होगा। तो अगर आपने अभी तक हमारे B L E family channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे B L E family channel को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो और लाइक करना ना भूलें। तो हम आपको इसमें बताएंगे कि आप किस तरह से मानव संपदा पर अपने डॉक्यूमेंट अपडेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम जाएंगे क्रोम पे और यहाँ पे लिखेंगे मानव संपदा। तो हम आ गए हैं क्रोम पे और यहाँ पे हम डालेंगे मानव संपदा। तो मानव संपदा हम जैसे ही डालेंगे तो उसकी ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी E H M S dot U P dot D C dot G O V dot in. इसका link मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से भी इसको ओपन कर सकते हैं। तो जैसे ही इसको ओपन करेंगे तो इसके लिए आपको पास लॉगिन आईडी और पासवर्ड होना चाहिए। संपदा की ऑफिशियल वेबसाइट खुल गई है। अब इसमें यहाँ पे डिपार्टमेंट दिखा रहे हैं, सारी चीज़ें दिखा रहे हैं, कितने लोगों ने एम्प्लॉयर रजिस्ट्रेशन कर रखा है। तो इसकी जो डेट थी वो सत्रह तारीख तक बढ़ गई है, सत्रह अगस्त तक। तो इसमें हम सबसे पहले जाएंगे E H R M S login जो आपके पास होगी, तो इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे डिपार्टमेंट या हेड ऑफिस मांगेगा, तो इसमें से बेसिक एजुकेशन का आप यहाँ पर से अभी भर सकते हैं और यहाँ पे ऑल डायरेक्शंस भर सकते हैं। तो हमें भरना है बेसिक एजुकेशन का, मान लीजिए मान लीजिए। उसके बाद यहाँ पे यूज़र आईडी और पासवर्ड डालेंगे। तो मान लिया हमारी यूज़र आईडी यहाँ पे हमने डाल दी, पासवर्ड हमने यहाँ पे डाल दिया। इसके बाद ये कैप्चा भरेंगे, तो कैप्चा हम भरते हैं P W X S B K और यहाँ लॉगिन पे क्लिक कर देते हैं। तो जैसे ही हम लॉगिन पे क्लिक करेंगे हमारा पूरा प्रोफाइल खुल जाएगा कि हम कहाँ पे एम्प्लॉयर हैं, किस में काम करते हैं, कौन सा डिपार्टमेंट है, ये सारी चीज़ें। फिर इसके बाद हमको अगर अपने डॉक्यूमेंट अपडेट करना है तो हम जनरल पे क्लिक करेंगे और जैसे जनरल पे क्लिक करेंगे नीचे विकल्प आएगा व्यू या अपडेट डॉक्यूमेंट। तो हम इस पे जैसे ही क्लिक करते हैं व्यू या अपडेट डॉक्यूमेंट पे, तो सीधे यहाँ पे डॉक्यूमेंट कैटेगरी मांगेगा। यहाँ पे डॉक्यूमेंट कैटेगरी एजुकेशनल है और अदर है। अदर में आपको PAN number, driving licence, certificate number, जैसे यहाँ पे पेन नंबर जो भी सर्टिफिकेट होगा वो, कब इशू किया गया और किसने इशू किया, और यहाँ पे उसकी पीडीएफ या जेपीजी जो सौ के बी की होनी चाहिए, सौ के बी से ऊपर की ना हो, और यहाँ पे सबमिट कर देंगे।
और आप एजुकेशनल में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दो तरह के एजुकेशनल सर्टिफिकेट होते हैं, एक तो सर्टिफिकेट होता है, एक मार्कशीट होती है। तो जैसे मार्कशीट करते हैं तो इसके बाद फिर क्वालिफिकेशन नेम आएगा, तो इसमें आपने B A, B S C, M A, M S C जो भी कर रखा है उसको भरेंगे। इसके बाद ये जो स्ट्रीम होगी उसको सिलेक्ट करेंगे। मान लिया हमने यहाँ पे बी एड भरा है और इसके बाद इसकी आर्ट से है, साइंस है, किस विषय से हैं। इसके बाद यहाँ पे रोल नंबर भरेंगे। इसके बाद किसने इश्यू किया है, यू पी बोर्ड ने किया है, दिल्ली यूनिवर्सिटी से है, महात्मा ज्योतिबा फुले रोहिलखंड यूनिवर्सिटी से। उसके बाद हम यहाँ पे डॉक्यूमेंट, यहाँ पर से डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी हमारा डॉक्यूमेंट होगा। डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देंगे और सबमिट पे क्लिक करने के बाद हमारा जो डॉक्यूमेंट होगा वो अपडेट हो जाएगा। अब इसको हम कहाँ से देखेंगे, तो यहाँ पे लिखा है व्यू अपडेट डॉक्यूमेंट, जो जो भी हमने डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपडेट कर रखे हैं वो सारे आ जाएंगे। तो हमने यहाँ पे हाई स्कूल की मार्कशीट, इंटर की मार्कशीट, बी ए की मार्कशीट और सर्टिफिकेट, ये सारी चीज़ें, पैन कार्ड, ये जो भी चीज़ें अपडेट कर रखी हैं ये यहाँ पर से आप देख सकते हैं। तो आइए इसको हम अपडेट करते हैं। तो यहाँ पर हम सर्टिफिकेट अपडेट कर सकते हैं। सर्टिफिकेट में भी आपको जिस भी सर्टिफिकेट अपडेट करना है तो इस तरह से आप अपडेट करके और यहाँ पर से आप लॉग आउट कर सकते हैं। तो सत्रह तारीख इसकी लास्ट है, तो आप जल्दी से अपडेट कर दीजिए। सर्वर प्रॉब्लम भी हो सकती है, तो आप इसको एक बार लॉग आउट करके फिर लॉग इन करके अपडेट करेंगे तो ये आराम से हो जाएगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल तो अगर आपकी कोई राय हो आप अपनी राय दे सकते हैं। अगर आपको कोई सुझाव देना है, आपकी कोई शिकायत है, आपको कुछ और जानकारी चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें या नीचे ईमेल दिया गया है, आप हमको ईमेल कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।